इस वीडियो में हम पढ़ेंगे transitional devices से मतलिक अपनी पहली वीडियो में हम ये बात कर चुके हैं कि transitional devices होती क्या है अब हम यहां पर transitional device की एक type को study करेंगे जो कि है to add to add यानि जब हम एक जुमले में किसी दूसरे जुमले को add करना चारहे हों या जमा करना चारहे हों तो हम in transitional devices का इस्तेमाल करते हैं जो कि अब हम आगे चलके पढ़ेंगे सबसे पहले जुमले की तरफ आएए We have seen the movie toys comma and now we want to see it again We have seen the movie toys and now we want to see it again यानि हमने twice यानि दो दफा हम दो दफा एक फिल्म को देख चुके हैं और and अब हमारे पास एक transitional device है और transitional device लगाने के बाद अब भी रहने क्या कहा and now we want to see it again और हम दोबारा से ये फिल्म देखना चाहते हैं तो अब यहां पर and का इस्तमाल क्या किया जा रहा है कि एक जुमले में अपने दूसरी बाद डालने के लिए हमने transitional device and का इस्तमाल किया कि कोई jump या break ना आए ये transitional device किसले इस्तमाल होती है add करने के लिए यानि हमने एक जुमले में जब दूसरा जुमला add किया ये शामल किया तो हमने इस वाली transitional device यानि and का इस्तमाल किया अब दूसरा जुमले की तरफ चलते हैं my friend speaks urdo and english full stop she also speaks chinese अब यहां पर also जो है ये भी हमार पास transitional device है जुमले को देखते है my friend speaks urdo and english यानि मेरी दोस्त English और अर्दू बोल सकती है she also speaks Chinese और वो Chinese भी बोल सकती है तो और का जो word यहां पर अर्दू में जो और हम इस्तमाल कर रहे हैं यहां पर also हम और के मतलब में लेके जाएंगे और यह भी addition के लिए इस्तमाल हो रही है यानि जमा करने के लिए कि हमने एक और चीज जुमले में add कर दी या हमने एक और चीज की addition कर दी यहां पर कोई jump नहीं आया कोई break नहीं आया और हमने अपनी बात को मुकमल कर दिया तो also भी एक transitional device है जो add के लिए इस्तमाल होगी अब अगर हम तीसरे जुमले की तरफ चलें cheating is dishonest cheating is dishonest full stop moreover it stops the student from learning cheating is dishonest यानि नकल करना एक बद्यानती या बेमानी है moreover अब यह moreover जो है यह भी एक transitional device है हमारे पास moreover का मतलब है इसके इलावा it stops the student from learning और यह क्या करती है एक student को या एक तालिब इल्म को रोकती है कि वो सही से पढ़ सके या सीख सके अब इस जुमले में आप देख सकते हैं कि पिछली ही बात की support में या favor में एक बात कही जा रही है आगे और ये दो जुमलों को जोड़ा है moreover अब ये भी हमारे पस क्या है addition के लिए हम इस्तवाल करें है यानि दो जुमलों को आपस में जोड़ने के लिए और पहले वाले जुमले से ही मतलिक हमने जब दूसरी बात की तो हमने moreover का इस्तवाल किया के कोई jump या कोई break ना आए अब आखरी जुमले की तरफ आए you must complete this essay by 5 p.m. full stop in addition you must do the exercise on page 47 अब यहाँ पर देखे you must complete this essay by 5 p.m. यानि आप शाम 5 बज़े तक ये ऐसे जरूरी या लाज़मी मकमल कर लें in addition यानि इसके इलावा या और you must do the exercise on page 47 के आप इसके साथ साथ page 47 पर जो exercise है वो भी करें तो अब यहाँ पर भी क्या है कि दो जुमलों को आपस में जोड़ा जा रहा है यानि एक ही जुमले से मतलएक एक दूसरी बात भी add की जा रही है तो हमने transitional device का जो इस्तमाल किया वो हमारे पस क्या है in addition जो के एक बात को add करने के लिए या शामल करने के लिए इस्तमाल हो रही है तो यह थे कुछ transitional devices जो हमारे पास किसी चीज़ को add करने के लिए इस्तमाल की जाती है यानि एक जुमले में जब आप दूसरी बात को add करना चाह रहे हों और आप ये चाहें कि कोई jump या break ना आए ऐसा ना लगे कि आपने एक बात करके अचानक से दूसरी बात शुरू कर दी है यानि कि जुमले का तसलसल बरकरार रहेगा इन transitional devices के इस्तमाल से और इनके इलावा अगर हम देखें तो और भी बहुत सी transitional devices है जो addition के लिए use होती है लेकिन आम तोर पर अपने जुमलों में हम in transitional devices का इस्तमाल करते हैं and also moreover in addition अब आप इस वीडियो को देखिए और इन transitional devices को दोहराईए और इनका जुमलों में इस्तमाल भी सीखिए